Hello students, I am Aarti and I heartily welcome you all to my YouTube channel Arti Education World. My dear students, today इस वीडियो में we will discuss about your 8th class English worksheet, worksheet number 3, जिसकी डेट है 12th April 2021। My dear students, जो आपकी 12th अप्रैल की वर्कशीट आई है, इसमें आपका जो पार्ट एक है आपकी बुक में, जिसका नाम है Tsunami, उस चैप्टर को हम पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, नेम ऑफ द स्टूडेंट में अपना नाम लिख लेना है। Name of the class teacher में अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। अगर बच्चों आपके स्कूल में लिखवाते हैं आपके सब्जेक्ट टीचर का नाम, फिर लिखेंगे अपने इंग्लिश टीचर का नाम, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वर्कशीट, जो आपका पार्ट फर्स्ट है आपके लेसन Tsunami का। चलिए, During the lockdown period, India, India was affected by some natural disaster. जब लॉकडाउन पीरियड चल रहा था इंडिया में, आपको पता ही है पिछले साल जो हमारा मार्च से लॉकडाउन लगा था, तो उस टाइम कुछ नेचुरल डिजास्टर यानी कि प्राकृतिक आपदाएं, प्राकृतिक विपत्तियां आई हमारे ऊपर। Look up the news of last 4-5 months and write the names of place, state where these natural disaster occurred. अब आपको 4-5 महीने पुराने क्या देख रहे हैं, न्यूज़पेपर्स या न्यूज़ को फॉलो करना है और किन जगह पे, किन राज्यों में ये नेचुरल डिजास्टर्स आई उनके बारे में लिखना है। यहाँ पे कुछ डिजास्टर्स के यानी कि आपदाओं के नाम लिखे गए हैं, है ना। आपने पढ़ा होगा एसएसटी में प्राकृतिक आपदाओं के बारे में कौन-कौन सी होती है ना। आपने पढ़ा है भूकंप यानी कि अर्थक्वेक, आपने पढ़ा है बाढ़ यानी कि फ्लड, लैंडस्लाइड भी आपके अपने पढ़ा होगा, और साइक्लोन यानी कि चक-, चक्रवात। और लैंडस्लाइड क्या होती है, जब, अ, जो भूमि का खिसकना है ना, चट्टानों का खिसकना, वो लैंडस्लाइड होता है। तो बच्चों अर्थक्वेक तो हमने कई बार अपनी दिल्ली में भी महसूस किया था, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे आप, सबसे पहले जो अर्थक्वेक लिखा है इसमें तो आप दिल्ली लिख जाइए, D E L H I Delhi, है ना, दिल्ली हो गया। अब उसके बाद देखिए बच्चों, ये ना फिंगर से लिखना पड़ता है इसलिए मुझे थोड़ी सी दिक्कत आती है। दिल्ली हो गया। फ्लड, फ्लड कहाँ पे आई थी, तो फ्लड को हमने सुना था न्यूज़ में कि बिहार के कुछ हिस्सों में, B A H A R, Bihar के कुछ हिस्सों में फ्लड आ गई है, तो इसमें बिहार लिख देंगे। जो थर्ड वाला है आपका लैंडस्लाइड, उसमें क्या लिखेंगे, लैंड, लैंडस्लाइड पढ़ा था हमने यूके, है ना, तो यूके यहाँ पे लिख देंगे, यू और के यानी कि उत्तराखंड। ये यूके यूनाइटेड किंगडम मत समझ लेना आप लोग, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ इसकी स्पेलिंग, आप देख लेना, उत्तरांचल, अब तो उत्तरांचल बोलते हैं, ये उत्तरांचल, ठीक है, तो इसमें आप लिख लेंगे उत्तरांचल। चलिए, साइक्लोन कहाँ पे आया था, तो साइक्लोन हमारा आया था उड़ीसा स्टेट में, तो उड़ीसा है ना, हिंदी में जिसको उड़ीसा बोलते हो, इंग्लिश में बोलते हैं इसको उड़ीसा, ठीक है।
तो आप इसमें उड़ीसा लिख देंगे, O R I double S A, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। चलिए अब आगे चलते हैं, आगे क्या दिया हुआ है आपकी वर्कशीट में। In this lesson you will read about another natural disaster. इस लेसन में आप एक दूसरी प्राकृतिक आपदा के बारे में पढ़ेंगे और उसका नाम पता है क्या है? Tsunami. अब आप बोलोगे इसमें तो टी Tsunami लिखा है, लेकिन मैम Tsunami क्यों बोल रही है? क्योंकि बच्चों जो ये Tsunami, ये जो टी है ना इसमें, इसमें साइलेंट है। इसको हम कैसे बोलेंगे? इसको प्रोनाउंस करते हैं Tsunami. लिख, इसकी स्पेलिंग तो टी Tsunami होती है, लेकिन हम इसको प्रोनाउंस करते हैं, इसका उच्चारण करते हैं Tsunami करके। On 26 December 2004 a tsunami hit parts of India. 2004 की बात है, Tsunami ने जो भारत के कुछ हिस्से हैं उन पर हिट करा, उनको उन, वहाँ पर आई, such as Andaman and Nicobar. जैसे आपका अंडमान हो गया, निकोबार आइलैंड जो हमारे द्वीप समूह है, आप इसको भी आइलैंड या आइलैंड नहीं पढ़ेंगे, आप इसको पढ़ेंगे आइलैंड, अंडमान निकोबार आइलैंड, ऐसे इसमें साइलेंट है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। And the Tamil Nadu coast and few more countries. और कहाँ कहाँ पे आई इंडिया में? इंडिया में अंडमान निकोबार में आई, द्वीप समूह में, और तमिलनाडु के किनारों पर आई, और कुछ दूसरे राज्यों में, दूसरे देशों में आई, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा इसके बारे में कि नेचुरल डिजास्टर कहाँ कहाँ पे आई। Tsunami is very large and powerful. जो Tsunami है तो वो क्या है, बहुत ही विशाल और बहुत ही शक्तिशाली थी। Wave caused by earthquake under the sea. कैसे आती है Tsunami? जो सी के अंदर जो समुद्र होता है उसके अंदर भूकंप आता है, ठीक है। तो भूकंप आता है तो उसमें जो कैसी बड़ी बड़ी बहुत विशाल वेव्स यानी कि धाराएँ उठती हैं। You can see here, देखो ये पानी ऐसे बहना चाहिए था ना, और ये कैसे विशाल धाराएँ उठ रही हैं, तो इसको बोलते हैं Tsunami. जब पानी में भूकंप आ जाए, आ जाता है, आप साधारण शब्दों में इस तरीके से समझिए। Can you identify the place marked A and B on the given map? Hint the place are mentioned in the above lines. अब आपको क्या करना है, ये पहचानना है कि ये जो जहाँ पे मार्क करा गया है ये जगह और ये जगह कौन सी है। तो बच्चों अभी तो हमने पढ़ा जो ये तो आपके अंडमान निकोबार आइलैंड हो गए और ये आपका हो गया तमिलनाडु, ठीक है। तो ये आपका तमिलनाडु है, ये आपके आइलैंड है, ठीक है, ये आपके आइलैंड है, लिख लीजिए, ठीक है, ये हो गया आपका। चलिए अब आगे चलते हैं नीचे।
The tsunami caused huge destruction and loss of life and property. जो Tsunami है उसकी वजह से ह्यूज होता है विशाल, डिस्ट्रक्शन कहते हैं तबाही को, बहुत सारी तबाही हुई, बहुत ज़्यादा तबाही और बहुत सारी ज़िंदगियों का नुकसान। लॉस मतलब होता है नुकसान होना, खो दी ज़िंदगियाँ लोगों ने, एंड प्रॉपर्टी और संपत्ति का भी। Here are some stories of courage and survival. और यहाँ पर आप, आप कुछ स्टोरीज पढ़ेंगे इस चैप्टर के, आपके कुछ कहानियाँ दी गई हैं। करेज होती है साहस की कहानी और सर्वाइवल यानी कि उनके बचे रहने की कहानियों के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए, जो आपकी हनी बुक है उसमें जो आपका पार्ट एक है Tsunami, वही है ये। तो आप पेज नंबर 25 और 26 में इसमें पढ़ सकते हैं, जो आपकी हनी ड्यू बुक है, ठीक है। These stories are all from Andaman and Nicobar archipelago. तो ये जो स्टोरी है आपकी अंडमान निकोबार के आर्चीपेलेगो से हैं, जो आप कहानियाँ पढ़ने, पढ़ने वाले हैं। इग्नेशियस वॉज एम, ये जो नाम है ये Ignatius was the manager of a cooperative society in Kachal. और कचल एक जगह का नाम है। कचल की कोऑपरेटिव सोसाइटी में एक इग्नियस नाम का एक मैनेजर था, है Ignatius. His wife woke him up at six A M. उसकी पत्नी ने उसे छः बजे उठा दिया। Because she felt an earthquake, क्योंकि उसे ऐसा लगा कि भूकंप आया है तो उसने उसे उठा दिया। Ignatius carefully took his television set off its table and put it down on the ground so that it would not fall and break. अब उसने इग-, इग्नेशियस ने क्या किया, बड़े ही ध्यान से, केयरफुली होता है ध्यान से, उस टेलीविज़न सेट को, वो जो टीवी रखा हुआ था उसको इसके टेबल से ऑफ कर दिया, यानी कि नीचे उतार दिया। पुट इट डाउन, और इसे नीचे उतारा, ऑफ कर दिया टेलीविज़न को, मतलब बंद कर दिया, और पुट इट डाउन नीचे उतारा, ऑन द ग्राउंड धरती पर, so that it would not fall and break, जिससे ये ना गिरे और टूटे ना। Then the family rushed out of the house, और फिर उसकी जो फैमिली है जल्दी से घर के बाहर चली गई। When the tremors storm stopped, और जब वो जो भयावह स्थिति थी वो रुकी, जब वो तूफान रुका, they saw the sea rising, उन्होंने क्या देखा, उन्होंने देखा जो समुद्र है वो ऊपर उठ रहा है, है ना। जो हमने देखा जो वेव्स हैं वो ऐसे नहीं रहती, फिर ऐसे ऐसे ऊपर उठने लगती हैं, ऐसे ऐसे ऊपर को उछाल मारने लगती हैं। तो वो, वो उन्होंने क्या देखा, उन्होंने देखा जो समुद्र है वो ऊपर उठ रहा है। In the chaos and confusion, और उस परेशान वाली स्थिति में, उस कन्फ्यूजन वाली स्थिति में, two of his children caught hold of the hand of their mother and father and father mother's father. अब उन्होंने क्या करा, उनके जो दो बच्चे थे उन्होंने हाथ पकड़ लिए अपनी मम्मी के पापा के, है ना, देयर मदर्स फादर, यानी कि अपने नाना के हाथ पकड़ लिए। एंड मदर्स ब्रदर, और जो उसके मामा थे, मामा और नाना के हाथ पकड़ लिए। And rushed in the opposite direction, और दूसरी जो उससे उलट डायरेक्शन में जाने लगे। He never saw them again, उसने उन्हें दोबारा नहीं देखा। समझ रहे हो कि मतलब वो जो था इग्निशियस, उसने उन्हें नहीं देखा। His wife was also swept away, और उसकी वाइफ भी बह गई। Only the three other children who came with him were saved, बस केवल तीन वो बच्चे जो उसके साथ आए थे वो बच गए, लेकिन जो उसके दो बच्चे थे जिन्होंने उसकी अब उसके नाना का और उसके भाई का हाथ पकड़ा था और दूसरी दिशा में चले गए थे, वो उसने नहीं देखे। ठीक है। Sanjeev was a policeman. अब तो ये हमने इग्निशियस की कहानी पढ़ी थी, अब हम पढ़ते हैं संजीव की कहानी। Sanjeev was a policeman, Sanjeev एक पुलिसमैन था। Serving in the Kachal island, Kachal island में वो भी काम करता था, निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड में। He somehow manage to save himself, उसने किसी तरह अपने आप को बचा लिया। His wife and his baby daughter from the waves, उसने अपनी वाइफ को, अपनी छोटी बच्ची जो उसकी बेटी थी उसको बचा लिया उन लहरों से। But then he heard cries for help from the wife John the guest house cook. लेकिन जब उसने सुना कि जो जोन की वाइफ है और जो उसके गेस्ट हाउस की कुक है, गेस्ट हाउस का जो कुक है, उसका खाना बनाने वाला है जोन, उसकी वाइफ हेल्प के लिए चिल्ला रही है। Sanjeev jumped into the water, Sanjeev पानी में कूद गया टू रेस्क्यू हर, उसको बचाने के लिए। रेस्क्यू होता है किसी चीज़ से बचाना। But they were both swept away, लेकिन वो बह गए। कौन? जोहन, और वो बह गए, है ना, क्योंकि वो, वो दो उसको बचाने के लिए गया था, वो भी नहीं बचा, उसकी मदद करने के चक्कर में वो बह गया। अब देखिए, अब तीसरी कहानी आप देख, देख लेंगे। पहले हमने पढ़ी इग्निशियस की कहानी, फिर हमने पढ़ी संजीव की कहानी, अब पढ़ते हैं तीसरी स्टोरी क्या है। Thirteen year old मेघना was swept away along with her parent. जो तेरह साल की मेघना है वो भी बह गई अपने पेरेंट के साथ, अपने मम्मी पापा के साथ। And seventy seven other people, और वो ही नहीं, उसके साथ सतहत्तर, सेवेंटी सेवन जानते हो ना, सतहत्तर है ना, सेवेंटी सेवन जो दूसरे सतहत्तर लोग हैं वे भी बह गए। She spend two days floating on the sea, और उन्होंने तैरते तैरते कहाँ पे, समुद्र में कितने दिन बिताए, दो दिन, दो दिन वहीं पे बिताए।
Holding on a wooden door, और एक लकड़ी का टूटा हुआ लकड़ी का दरवाज़ा था तो उसको पकड़ रखा था, क्योंकि लकड़ी तो डूबती नहीं ना, तो उसको पकड़ रखा था। Eleven times she saw relief helicopter, और उसने ग्यारह बार, ग्यारह बार जो हेलीकॉप्टर्स होते हैं ना, जब कोई आपदा आती है तो ऊपर से हेलीकॉप्टर देखते हैं कोई फंसा तो नहीं है, कुछ हो तो नहीं रहा, किसी को ज़रूरत नहीं है, तो उन्होंने ग्यारह बार देखे ओवरहेड, अपने सिर से ऊपर, मतलब अपने ऊपर से, भाई सिर के ऊपर नहीं, बहुत ऊपर देखे अपने सिर से। But they did not see her, लेकिन उन हेलीकॉप्टर्स ने नहीं देखा उनको। She was brought to the shore by a wave, और वो किनारा, शोर होता है किनारा, वो किनारे पर एक लहर के द्वारा आई। And was found walking on the sea shore in daze, और उसको देखा गया वो जो किनारे पर आकर चल रही है, है ना। देखो कितनी आश्चर्य की बात है कि दो दिन से वो बची नहीं और, अ, उसमें लहर में बह के किनारे पर आ गई, लेकिन फिर भी वो बच गई। तो तीन कहानियाँ हमने पढ़ी बिल्कुल अलग-अलग। चलिए now complete the sentence with the help of passage about, जो हमने पैसेज पढ़े उसकी मदद से अब हम क्या करेंगे, इस वर्कशीट को सोल्व करेंगे। तो चलिए, Meghna spent two days in the sea, she saw overhead but they did not see her. अब उसने जो मेघना है उसने अपने ऊपर क्या देखे, उसने दो दिन कहाँ बिताए, दो दिन उसने बिताए सी शोर में। तो इसमें क्या भर देंगे पहले में, मैं, मैं बच्चों जानती हूँ इसका फ़ॉन्ट बहुत छोटा है, आपको देखने में परेशानी है, लेकिन इसका छोटा आता है, लेकिन आप सुनिए और सुन के कर लीजिए। मेघना स्पेंड टू डेज कहाँ पे, इन द सी। तो आपका कहाँ पे आया था, two days floating on the sea. तो आप ये कर क्या करोगे, इसमें यहाँ पे भर दोगे फ्लोटिंग। मैं स्पेलिंग बोलूँ आपको, F L O A T I N G, है ना, फ्लोटिंग इन द सी, है ना। तो यहाँ पे आप फ्लोटिंग भर देंगे पहले वाले में। सी सो, सी सो क्या देखा उसने, सी सो क्या देखा, रिलीफ हेलीकॉप्टर। तो यहाँ पे क्या देखेंगे, यहाँ पे लिख देंगे जो पहले वाला है इसमें भर देंगे R E L I E F relief, और दूसरे वाले में लिख देंगे हेलीकॉप्टर, ठीक है, हेलीकॉप्टर। तो ये इसमें आ जाएगा आपका पहले दूसरे में रिलीफ हेलीकॉप्टर, ठीक है बच्चों। देखिए दोबारा से मैं आपको बता देती हूँ, इस तरीके से आप इसको भर देंगे। दूसरा देखिए, Sanjeev lost his life but saved, किसको बचा लिया, अपनी तो लाइफ खो दी, खो दी, लेकिन किसको बचा लिया, अपनी बेबी डॉटर को और अपनी वाइफ को। तो हिज, इसमें मैं दूसरा कलर ले लेती हूँ जिससे आपको दिक्कत ना हो। हिज यहाँ पे पहले वाले में भरेंगे आप Wife, W I F E wife, और उसकी यहाँ पहले वाले में दो हैं तो दो में क्या आ जाएगा, B A B Y baby, और दूसरे में भर देंगे डॉटर, ठीक है, baby daughter, D A U G S T E R, ठीक है, ये भर देंगे। Sanjeev lost his life but saved his wife and his baby daughter, ठीक है। थर्ड देखिए, Ignatius could only save his, जो इग्निशियस है save his children who came with us, केवल वो कितने बच्चों को बचा पाए जो उसके साथ आए थे, अभी हमने पढ़ा, तो अभी हमने पढ़ा था कितने बच्चे, थ्री, है ना, तो इसमें क्या भर देंगे आप, three, T H R double E three, केवल तीन बच्चों को बचा पाए थे, तो इसमें भर देंगे three. In your opinion which words in the list below describe Sanjeev. अब ह-, अभी हमने जो संजीव के बारे में पढ़ा उसके बारे में आपको बताना है वो कौन से दो शब्द हैं जो उसको डिस्क्राइब करते हैं। देखिए, cheerful, brave, careless, heroic, selfless और हार्टलेस, पांच दे रखे हैं, तो पांच में से हमें दो भरने हैं, लेकिन एक इन्होंने पहले ही दे रखा है। I think that he was very brave, मैं सोचता हूँ कि वो बहुत ब्रेव थे, तो ये तो हो गया हमारा, इसको तो हम भर नहीं सकते, तो हम क्या करेंगे, एक तो वो बहुत हीरोइक थे, जैसे हीरो होते हैं ना, अच्छे होते हैं काम करने में, तो इसमें लिख देंगे heroic, H E R O I C, heroic. And कैसे सेल्फलेस थे, एक इसको भरेंगे सेल्फलेस, यानी कि केवल सेल्फिश नहीं थे, अपने बारे में नहीं सोचते थे, केवल क्या करते थे, अपने दूसरों के बारे में भी सोचते थे, तो इसमें आप भर देंगे सेल्फलेस, ठीक है। तो ये हो गया आपका डी का आंसर। अब आ जाते हैं ई पर। ई पे क्या पूछा गया है, find out the past tense of the verb, जो हमने पास्ट टेंस ढूंढनी है। आपको पता ही है वर्ब की तीन फॉर्म होती है, जैसे यहाँ पे दिया गया है फील, तो फील की सेकंड फॉर्म क्या लिखी है इन्होंने, पास्ट फॉर्म फेल्ट, तो हमें भी सेकंड फॉर्म भरनी है, यानी कि पास्ट फॉर्म। अब देखिए दूसरा है सी द सी राइजिंग। अब इसको जो सी इन्होंने हमें पिंक करके दिया है, तो सी की सेकंड फॉर्म क्या होती है, एस ए डब्ल्यू सो, है ना, सी सी सा सीन, तीन होती है ना, तो हमें सेकंड वाली भर देनी है S A W. Come with him, come के बारे में पूछा है तो कम की सेकंड फॉर्म क्या होती है, केम, कम केम कम, यानी कि केम है सेकंड फॉर्म। चलिए हियर, हियर की सेकंड फॉर्म क्या होती है, H E A R E D, heard, है ना, तो हियर की सेकंड फॉर्म क्या होती है, मैं दोबारा लिख देती हूँ इसको। हियर की सेकंड फॉर्म होती है H E A R E D, heard, ठीक है, हियर्ड की सेकंड फॉर्म ये लिख देंगे आप।
अब इसके बाद जंप की, जंप की क्या हो जाएगी सेकेंड फॉर्म, जंप की हो जाएगी आपकी jumped, J U M P E D, ठीक है। तो ये आपकी जंप्ड की हो गई। उसके बाद वेक, वेक की क्या होती है सेकेंड फॉर्म, वोक, ठीक है। तो ये हो गई वेक की पास्ट फॉर्म, ठीक है। तो पास्ट में हम इस तरीके से लगाते हैं। तो बच्चों ये हो गई आज की आपकी वर्कशीट, जो अच्छी सी वर्कशीट आई थी। आपके लिए मेहनत करनी है, आपको अच्छे से पढ़ना है और बच्चों समझना है तो दोबारा पढ़ लिया करो, लेकिन आपको हर एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए चलना है जिससे आपको आगे दिक्कत ना आए। अब आपके स्कूल खुलेंगे, है ना, अब आपके जुलाई में तो ज़रूर स्कूल खुलेंगे, हो सकता है जून में भी खुल जाए, तो आप उसके लिए प्रिपेयर हो और पढ़ते रहो, खूब पढ़िए, खूब एंजॉय करिए, लेकिन कोरोना से ज़रूर बच के रहिए क्योंकि अब दोबारा से फैल रहे हैं, मैं आपको बार-बार बोल रही हूँ। और हाँ, पढ़ना बहुत ज़रूरी है आपके लिए, पढ़िए। Thank you students, have a good day.